नमस्कार अधावन वेलकम यूर वाचिंग संडी शो विच साथ थक बो शो जहां हम करेंगे न्यूस की बाद एंटर्टेन्मेंट के साथ ट्विटर से शुरुवात करते हैं जहां इस हफते हमारे एलॉन मस्क बाई साब आप चोक स्लैम चला चला कर बोर हो गया है और आप सीधर नॉक आउट करने पर आ गया है आपने पहले ख़वर सुनी होगी कि ट्विटर इंप्लोई को निकाला गया था फिर उन्हें वापिस बुला लिया गया फिर एक सब्सक्रिप्शन फीचर लाया गया था जब वो बैक्फायर किया तो उसको भी वापिस कर लिया गया तिपिकल इलॉन मस्क ये टेक्स उसेड़ा उसके बाद गले को अधेड़ के नाच से बाहर निकाला उसके बाद मेरी बत्ती गुलो गई ट्विटर में कांड ने चल रहा है आजकर ट्विटर पर ही पता चल रहा है बाद ऑफिस के बाहर कोई बोर्ड लगा रहा है जिसमें एलाउन मस्क को गालिया दी जा रही है एक फ़नी इंस्टेंस बताता हूँ, एक बंदा जो Twitter के offices में badge access देखता था, उसको नौकरी से निकाल दिया, फिर उसको फोन करके बापस बुलाए जा रहा है क्योंकि कोई office के अंदर ही नहीं जा पा रहा था अब इस हकते मस्क भाई की दादागिरी से तंग आकर कई सारे important Twitter officials ने अपना इस्तीफा दे दिया, जिसके बाद ही कहा जा रहा है कि Twitter app का चलना काफी मुश्किल हो जाएगा लोगों ने ये तक दावा कर दिया है कि Twitter जो कुछ ही टाइम पहले one of the biggest social media giants था अब ये चले ही नहीं अब देखो Twitter की बरबादी के पीछे कई कारण बताए जा सकते हैं कोई बोले काई Elon Musk गमंड है, कोई बोले काई it was already a dying platform, कोई बोले काई it will lose followers लेकिन हम और आप सब जानते हैं कि सच्चाई तो यही है कि कंगना की हाई लगी है मैं मैं तो इतना लाइफ कराव हो गया है खेर से Twitter नहीं है जहां लोगों को काम से निकाला गया है इस हपते BCCI में भी वही हुआ है हाली में World Cup में इंडिया की हार के बाद BCCI ने अपने selectors का नमाजुद्दीन सिद्दगी कर दिया है चेतन शर्मा इंक्लूड़ेट सारे selectors को निकाल दिया है वो ये कि ये चर्चा है कि अब महिंदर सिंग धोनी को नईया समालने के लिए बुलाया जा सकता है देखो, many of you will agree but धोनी is like that X जिसकी value ब्रेक अप के बाद समझ में आती है भाई, वो खड़े-खड़े match बदल देता था cricket pitch के बीच में chess खेलता था वो कुछ था उसमें, बहती हवासा था वो, लोटाओ moving on to the news of the week and disclaimer alert मुझे महरौली case से start करना पड़ेगा and I know अगर आप इस story से already काफी overwhelm हो चुके हैं, काफी सुन चुके हैं अभी भी उस trauma में हैं तो आप इस time stamp पर जाके skip कर सकते हैं case क्या है? आफटा आपने अपनी girlfriend शद्धा वालकर को मारा, उसके body के pieces किये, उसे fridge में रखा और महीनों तक उसे पास के जंगलों में फेकता रहा इसने अपनी girlfriend को मारा, उसकी body के pieces करके उने fridge में रख दिये शद्धा के account से उसके दोस्तों से बाते करता रहा और सब के बीच, ये काफी normally सब के बीच में जीता रहा इस शौकिंग एंड स्केरी ये एक ऐसा case है जो बहुत सारी emotions जगाता है आप शौक हो जाते हो, आपको गुसा आता है, आपको डर लगता है इतना जादा किसी case ने अगर किसी को जंजोर के रखाता आक्टरी बार मुझे आदे, शायद वो बुरारी case होगा इस case के और भी कई सारे disturbing details है अगर आप फिर भी पढ़ना चाहें, तो मैं description में link के दे दूँगा आप जाके पढ़ सकते हैं अब इस case के सामने आने के बाद, इसमें communal angle डालने की भी कोशिश की जा रही है इस के अलावा इस दोरघटना के लिए जो वहाँ लोग मौजूद थे, उनकी भी तो कुछ जिम्मेदारी बनती है अच्छा, ठीक है कुछ लोगों को ये बात आज हमारी बुरी लग सकती है आज का दिन तो नहीं है ये कहने का अफताप का एक नार्को टेस्ट होगा और होफुली जो सबसे गुरूसम डिस्टर्बिंग डीटेल्स थी हम अलड़ी जान चुके हैं और इसके लाव अब और इस केस से कुछ नहीं आएगा चलो आगे बढ़ते हैं युनाइटिट नीशन्स ने इस अफते हमको बताया कि अब इनसान जो है अब वो साथ अरब नहीं बलकि आठ अरब वाली प्रजाती बन चुके हैं हमारी पॉपुलीशन जो है यूमन रेस की पॉपुलीशन अर्थ पे एट बिलियन क्रोस कर चुकी है दुनिया की अबादी बढ़कर आठ अरब हो चुकी है जिसमें चार अरब तो सिर्फ पिछले 50 सालों में बढ़े हैं और हमारा कहीं हो ना हो यहां विश्वगुरु वाला पूरा योगदान है अगले साल यानि की 2023 तक हम चाइना को पीछे छोड़ देंगे पॉपुलीशन के माबले में अगली खबर है नौकरियों को लेकर जैसे कि अभी हमने बताया कि मार्केट में नौकरियां नहीं है और अगर Amazon कंपनी की बात करें तो अब यहां पर आपका फेवरिट स्नीकर और नौकरियां दोन आउट अफ स्टॉक हो चुके हैं जैसे कि हमने पिछले अपते डिसकस किया था Amazon जल्दी अपने हिस्टरी का सबसे बड़ा ले ओफ करने जा रहा है कम से कम 10,000 इंप्लोईज नौकरी गवा देंगे और इसकी वज़ाए प्रिसेशन और गवर्णमेंट पॉलिसी के साथ साथ यूमन एवल्यूशन को भी मान सकते हो विकॉस दिस ताइम मुस्ट अप दे जॉब्स आप वे बाई तो अपने आपको constantly upskill करना पड़ता है इसलिए आप अपने आपको upskill कर सकते हैं Skill Link के साथ जो है इंडिया के largest engineering e-learning platforms में से एक यहाँ ना सिर्फ आपको engineering domains में PG courses available है बलकि electric vehicles, data science, machine learning, AI जैसे upcoming technologies पर भी courses मिलेंगे यहाँ industry experts द्वारे design किये गए courses हैं जो आपको project based learning के द्वारा सिखाए जाते हैं और यहां Mathwork, Dassault, Nissan, Bentley जैसे 300 से ज़ादा companies हैं जो 2000 से ज़ादा domains में job offer करती हैं अभी skill link को download करने के लिए description में link दिया गया है आप जाके download कर सकते हैं इसे आपको 15% off तो मिलेगा ही एक free career guiding session भी मिलेगा तो आप इंतिदार के इस बात कर रहे हो जाके download करो international news की बात करें तो इस हफ़े इंडोनेशिया से भारत को G20 की precedency मिल गई है और इसे हमारे देश को international diplomacy में काफी बड़ा फाइदा मिलेगा इस बात का idea अब इस बात से लगा सकते हैं कि जो G20 में देश हैं वो global GDP का 85% हिस्सा constitute करते हैं 75% of international trade and two-thirds of world population एक interesting report सामने आई है जिसमें पता चला है कि हर साल भारत में 64,000 यानि कि 64,000 लोग साप के काटने की वज़े से मरते हैं और अगर आप दुनिया भर का आखड़ा देखो तो ये बड़ा नंबर है globally around 80% 80% snakebite cases इंडिया में होते हैं अब हाला कि हमारे देश में snakebite से death जादा होती है लेकिन interesting बात ये है कि जो जहीरील इसांफों के प्रजाती है वो हमारे देश में सबसे जादा नहीं पाई जाती है 30% snakebite के cases ऐसे होते हैं जो जाके hospital में treatment लेते हैं और instead of कि उनको कहीं ट्रीटमेंट के लिए ले जाये जाये, कुछ एक उनका इलाज करवाया जाये, गाओं वाले जो होते हैं, वो जाड़ पूप पे जादा विश्वास करते हैं. और यह important इसलिए है, क्योंकि यह पहला privately built rocket है, क्योंकि जो हमारा space missions होते हैं, वो अभी तक सिर्फ ISRO handle किया करता था. किसी भी देश की space, यह atomic missions होते हैं, उनको इतनी आसानी से liberalize नहीं किया जाता. अगर कोई भी country करती है, तो यह काफी bold move होता है. विक्रम इसको Skyroot Aerospace ने ISRO के साथ मिलकर बनाया है, और इसका नाम रखा गया है विक्रम सारभाई क्यूपर, who is known as the father of Indian Space Program. अब hopefully इससे over time technology improve होगी, कई सारे start-ups आएंगे, जो कई सारे satellites को space में भीजेंगे, और communication network सुधारने में मदद मिलेगी. और इसके लिए आप यहाँ मोदी जी की तारीफ कर सकते हो, यहाँ बंती भी है. कोई मौका नहीं छोड़ते हैं न, advertisement का. कुछ भी? कुछ भी? Nonsense news, यानि कि वो segment जहाँ हम हपते की कुछ फाल्टू की news पर discuss करते हैं. जैसे कि यह वाली, जहां हलदवानी में एक दुलहन ने शादी इसलिए cancel कर दी, क्योंकि उसका लेहंगा नहीं था. लेहंगा था, मेहंगा नहीं था. लेहंगा मेहंगा नहीं था. अरे कहना क्या चाहते हो? ये sentence राइम हो रहा है, डाइजेस्ट नहीं हो रहा है. शादी इसलिए cancel हो गए, क्योंकि दुलहन को सिर्फ 10,000 रुपए का लेहंगा दिया जा रहा था. उसने का, ये तो बिलकुल acceptable नहीं है? अब देखो मेरी average human understanding कहती है, कि यहाँ मसला को चला गया है, लेहंगे को बहाना बनाया जा रहा है, matter is something bigger, वरना सिंपल है, बच गया दूला, दुलन वोस अ गोल्ट. एक गाउं में बच्चे mobile phones और video games के इतने आदी हो गए कि गाउंवालों ने mobile phone को ही ban कर दिया. यह हुआ है पुसट जिले के बंसी ग्राम पंचायत में, जहांके गाउं के बच्चे इतना video games खेल रहे थे, और ऐसी ऐसी संसकारिक website पर जा रहे थे, कि गाउंवालों ने इस पर रोक लगानी पड़ेगी. और यह डिसाइड किया कि गाउं में जो 18 साल से कम उमर के बच्चे हैं, उनके लिए mobile phone ban. बच्चों से कहा गया कि बहुत होगी PUBG वाजी अब पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, आईए वाईएस बनो और देश को समालो. और गाउं के सरपंच ने कहा कि अगर फिर भी कोई बच्चा mobile चलाता देखा, तो उस पर penalty और डंडे दोनों लगेंगे. और आरोप लगाने लगे कि वो nomination file नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि party के दो नेताओं ने इनकी bank passbook जब्त कर लिये. और फिर भाई नहीं ये बोला कि चलो भाई, टिकिट नहीं दे रहे हो, मत दो, कम से कम मेरी passbook तो लोटा दो. एक मज़दार वीडियो वाईरेल हुई UP के पीली भीट से, जहां पर 4 करोड की लागत से एक सड़क बनी, ऐसे official records में देखाया गया, और public ने उस रोड को हाथ से उखाड़ दिया, ये quality थी रोड गेंगे. इस बार माफी से काम नीं चलेगा, ओठक बैटेगा. चलेगी अब तो. चलो पीली भीट से ही एक और नॉंसेंस न्यूस बताता हूँ. आपने धोल मूवी देखी है? नहीं? क्या सड़ी जिन्दगी जीरव है यार? धोल मूवी से इंस्पायर होकर एक चोर ने चोरी की और लगबग सत्रा लाख रुपे धोल में चोपा दिये. इतने तेजस भी लोग है हमार पास. साथ लाख रुपे दे दिये. वो भी एक एस्ट्रोलजर को. जिनकी मंदली पूरी मिल कर एक मैच प्रेडिक्ट नहीं कर पारी. वो पती कैसे कंट्रोल करेगी अम्मा? साथ लाख. अरे छे लाख में तो दूसरा पती आ जाता. और छे अजार में तो रशियन आ जाती, क्या मार्केट में जाओ तो घंटा कुछ खरीदने की उकात नहीं हो रही. बट पड़े लिखे लोगों को कहा है कि कागजी तोर पर तो यह हो गया है. अरे दिखा दो उनको. जब तक वो आर्टिकल दिखा के 4-5 जारगन ना मूला, मानते नहीं है लोग. इस सब देश का रिटे चिकेन या पनीर या जादा कुछ इसा मंगल बुद्ध हुआ तो मस्रूम. आप यूट्यूबर आदमी हूं, स्पॉंसर्शिप वगरा यह सखल देखे जच करते हैं लोग बस. चलो अगली पॉजिटिव नियूस बताता हूँ. देखो स्कूल टाइम में क्या होता है कि कु बड़े उतते हैं और हमको थोड़ी समझ आती है तो पता जलता है that this phenomenon is basically body shaming. जहां आप किसी की physical traits की विज़े से उसका मजाग उड़ाते हैं. और usually हम इसको ignore कर देते हैं लेकिन कई बार क्या होता है किसी इंसान की self confidence और उसके मानसिक स्थिती पर बुरी तरीके से ठेस और इसी को लेकर एक positive news आई है केरिला से जहां पर अब body shaming वहां के बच्चों के school curriculum का हिस्सा होगा. बच्चों को इसके बारे में सचेत किया जाएगा, इनकी teacher training programs में include होगा and hopefully केरिला से सीख लेकर बाकी राजजबी ऐसे ही कदम उठाएंगे. क्योंकि this sort of learning might not make children a better job candidate but a better human for sure. अब आपको northeast के एक superhuman से मिलाता हूँ. यह है मनीपूर के मोईरंग पाइम लोया जी. और इस काम के लिए ये 6 सालों तक अकेले एक जोपड़ पट्टी बना कर रहे हैं. और वहाँ पर के आसपास धीरे धीरे bamboo, oak, cutahel के पौध ही लगाने लगे. और धीरे धीरे करके जंगल को वापस जीवित किया. आज ये करी 20 सालों से पौधार उपड़ कर रहे हैं. और य अभी तक अपने आसपास की 300 एकड़ बंजर जमीन को जंगल बना चुके हैं. और मुझे लगा कि इन जैसे लोगों की स्टोरी आप तक लाना ज़रूरी है. क्योंकि अगर ये recognition डिजर्व नहीं करते तो कौन ही करता है फिर? सेलेबरिटी शेफ विकास खन्ना ने एक किताब लिखी है Barefoot Empress जो 101 साल की काथियानी अम्मा की कहानी पर अधारित है. उनके बारे में सुनो के बहुत अच्छा लगेगा. अम्मा को 2019 में नारी शक्ती पुरुसकार मिला था. क्योंकि इन्होंने 96 याने 96 साल की उमर में का भी दिहान थो गया. ये 20 साल की भी नी थी जब इन्होंने पढ़ने लिखने की उमीद छोड़कर इन्होंने बच्चे पाले. कई सालों तक एक मंदर के बाहर जाडू लगाती थी जिसके अंदर भी इन्हाने दिया जाता था. लेकिन जिंदगी का इतना लंबा हिस्सा ब लेकर उसे एक मतलब निकाल पाना. ये कितना important है, ये कितना valuable है, ये काथियानी अम्मा की कहानी हमें बताती है. अब ये बजा हैगा ना विडूओ. देखो constantly पूरे हफते महरौली वाला केस चलता रहा, तो काफी मुश्किल था अपने आपको भाई कोई content को देखकर थोड़ा सा असाना, बट काफी सारे ऐसे memes रहे जिन्नोंने मुलके ये possible किया. जैसे कि साथ ही साथ में Elon Musk और Twitter का भी च वो ट्विटर के साथ भी कर रहा है, basically जो डोल मुवी में राजपाल यादव के साथ हुआ था. Who did this? मोधी जी पहले हग बहुत किया करते थे, आप हाथ में लाने लगे हैं. तने शिट पोस्टिंग और इंस्टेग्राम, I am a Scorpio and you? जी में स्टिफ डिजायर. नाम बात में पहले OTP बताईए. चुट्टी के लाने आबेदन पत्र, सेवा में स्रीमान मासाब, अच्छा ये किसी ही बच्चे ने लीव एप्लिकेशन लिखा है, जो बुंदेल खंडी में है. अच्छा, बुंदेल खंडी is a very, very beautiful language, पढ़के सुनाता हूँ. सेवा में स्रीमान मासाब, सबजेक्ट, मध्यम, पाट साला बुंदेल खंड, महा अनुभव. तो मासाब ऐसो है कि दो दिनां से चड़ रहा है जो वुखार और उपर से जा नाग बहरी सो अलग. जई कि मारे हम स्कूल नहीं आपाए, सो तुमाए पाओं के आगे निवेदन आए कि दो चार दिना की चुट्टी दे देते तो बड़ा अच्छो रहे तो. और अगर हम नहीं आए, तो कौन सो तुमाँ स्कूल बंद हो जे? तुमाँ आग्याकारी सिस से कलुआ. देदो मासाब बाई चुट्टी कहनी मान रहे तुम? अमाँ कलुआ भीचारा वो इते एक बागो बदन तप रहो, इते एक बदन तप रहो, वाके बिलाद दबाई दारू करा ले लेकिन बिचारा वो एक बार बिस्तर पे लेटो है, तो उट्वो ही नहीं है. अमा तो एक लो तो मोड़ा है शांत शांत हो जा मेरे बच्ची शांत हो जा दिब्या गंडोतरा टन्नन विच इस दे मोस्ट मिस्यूज़ लॉइन इंडिया श्यामीरा सिंग से इस डॉटर इन लॉइ क्या मतलब गिफ्ट और दहे जे की बात है निश्चा वर्मा ट्विटेड यू और वोट यू इट उस हिसाब से तो मैं धोका हुआ तो फिर मोडी जी तो गाली हुए मैं डेली दो किलो, ढाई किलो, तीन किलो गाली खाता हूँ नहीं रोहित, शुगर डैडी का मतलब पापा का डाइबिटीज नहीं होता और BBC का मतलब बाबू बनार्सी कॉलेज नहीं होता चोकमी मतलब गला नहीं दवाना है कैसी अपमान जाने बाते गलार अलका ये असलीर है यलोना नाव दिस वाई ट्विटर इस सो बीटिफुल शेस ने ट्वीट किया फिर से यूरोप जाने का मन कर रहा है तो कोई रिप्लाइ करता है फिर से हाँ एक बर पहले भी मन किया है वहाँ तेज हो रहा है वी आईपी टू टू जिरो नाइन वन नाइन टू और इंस्टेग्राम भाई तुम नाम हो पिन कोड हो, मोबाईल लंबर हो, क्या हो watching from the city of golden leaf in the milk capital of India the milk capital of India जैसा की सरने location में भी लिका है वो है Gujarat का आनन्द जिसको milk city कहा जाता है क्योंकि वहाँ पे आप जैसे जानते है कि Gujarat में ही, जब वाइट revolution आया था तो जो दूद का सबसे जादा production होता है वो Gujarat state में होता है और आनन्द एक ऐसी city है जो बहुत ज़्यादा फेमसे इस मामले में I am Mohamed 7 is watching from the city of pearls and the winner of world green city 2022 the city of pearls is, as we all know is a city of Hyderabad और Hyderabad को हाली में world green city 2022 भी कहा गया है that was easy easy peasy Bishal Saha 8833 is watching from the chicken's neck and also one of the first eight cities to get 5G connection chicken's neck कहा जाता है वो जो इंडिया को हमारे north east path से connect करता है वो छोटा सा area उसको हम लोग chicken neck कहते हैं और सिर्फ पता नहीं आप किस जगे के बारे में बात कर रहे हैं बट बहाँ पर एक silly goodie corridor है तो I am guessing it's silly goodie So thank you Bishal for this information ऐसे ही अगर आप भी show में feature होना चाते हैं तो आपको show देखते होए अपनी selfie लेनी है Hashtag Sunday is Sarthak के साथ Instagram पर post करना है अगर आपको आज की वीडियो sponsors के link को join करना हो तो आप उसका भी link description में देख सकते हैं चानल member बनना हो तो उसका link भी मैंने description में दे रखा है शो पसंद आया तो like जरूर कीजिएगा नहीं पसंद आया तो dislike कर सकते हैं पिछले हफते का show यहां मिल जाएगा आपको अगले हफते मिलेंगे तब तक के लिए अपना ख्याल लखिए टाटा बाइबाइश रभाखेर लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर